दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा में नई सरकार बन चुकी है। मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी और उनकी वजारत यानी कि उनके मंत्रिमंडल ने कल शपथ लेने के बाद आज विधिवत रूप से अपना कार्यभार संभाल लिया। नायब सिंह सैनी ने मुख्यमंत्री पद का कार्यभार संभालते ही पहली कैबिनेट की बैठक की और कैबिनेट की बैठक में उन्होंने वो तमाम कई बड़े फैसले, जिनके अंदर डीएससी को आरक्षण के अंदर वर्गीकरण देना, इसके साथ साथ सभी अस्पतालों के अंदर डायलिसिस फ्री यानी कि किडनी रोगियों के लिए एक बहुत बड़ी सौगात, और भी बहुत सारी बातें थी। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह हुई कि नायब सिंह सैनी सभी अपने मंत्रियों को ले करके उनके कक्षों में गए और सभी मंत्रियों को उनके कार्यालयों में बिठा करके, मिठाई खिला करके उनको भविष्य की शुभकामनाएं दी। जिस वीडियो पर मैं चर्चा में आपके साथ हूं, वो प्रमुख बात यह कि एक चेहरे पर नज़र थी, शपथ ग्रहण में भी और आज भी कार्यभार संभालने के दौरान। पलवल के विधायक गौरव गौतम जब वो मंत्रिमंडल मंत्री पद की शपथ लेने के लिए उस मंच पर पहुंचे जिस मंच पर मंत्री बैठ रहे थे, तो लोगों के बीच में एक बात गई कि ये चेहरा एकदम से जो सामने आया वो अचंभित करने वाला था। अगर मैं ये कह दूं कि गौरव गौतम को टिकट मिलने वाली बात भी अचंभित करने वाली थी, और आज जब उनको मंत्री पद का दायित्व दिला दिलवाया जा रहा था तो वो भी लोगों के लिए बहुत सरप्राइज घटना थी कि एकदम से एक युवा इतनी तेजी से आगे बढ़ता है और वो राजनीति की मुख्य धारा में आकर के प्रदेश के अंदर सीधा मुख्यमंत्री बन जाता है मात्र 36 साल की उम्र में। आपको इस घटना से मैं कुछ यूं जोड़ूंगा कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लगभग एक वर्ष पहले अपने मन की बात कार्यक्रम में एक बात कही थी। प्रधानमंत्री ने कहा था कि वो चाहते हैं या उनकी मन की इच्छा है कि देश के वो युवा, कम से कम 5000 युवा राजनीति की मुख्य धारा में आए जिनका कदीमी राजनीति, जिनका खानदानी राजनीति कह सकते हैं, या जिनके परिवार के अंदर जिनका कोई बहुत बड़ा बैकग्राउंड नहीं है पॉलिटिक्स का, ऐसे युवाओं को आगे लाया जाए। और जब कल गौरव गौतम शपथ ले रहे थे तो मैं उस समय अपने साथियों के बीच यही बात कर रहा था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो कहा था कि युवाओं को, ऐसे युवाओं को आगे लाने का कि जिनका कोई राजनीतिक बैकग्राउंड ना हो, जिनका कोई राजनीतिक खानदान ना हो, या जो कदीमी खानदानी राजनीति करने वाले लोग हैं, खासकर हरियाणा की बात अगर करें तो हरियाणा के अंदर आपको तमाम बड़े परिवार ऐसे मिलेंगे जिनके अंदर कदीमी राजनीति है।
चाहे वो चौधरी देवीलाल का परिवार हो, चाहे चौधरी बंसी लाल का परिवार हो, चौधरी भजन लाल का परिवार हो, उसके बाद आते हैं तो राव इंद्रजीत सिंह का परिवार हो, कृष्णपाल गुजर का परिवार हो, राव नरबीर सिंह का परिवार हो, आगे चलें तो फिर तमाम मंत्रियों के, सांसदों के उनके परिवार हों। कम से कम 20 आपको ऐसे नेता मिल जाएँगे। कल जब मंत्री पद की ओथ भी हुई, जब मंत्री पद की शपथ दिलवाई गई, तो उसके अंदर अगर युवा चेहरे के रूप में आप गिने, युवा चेहरे के रूप में जो मंत्री बने, उसके अंदर आरती राव मंत्री बनी, राव इंद्रजीत सिंह की बेटी। श्रुति चौधरी मंत्री बनी तो चौधरी बंसीलाल की सुपुत्री किरण चौधरी और चौधरी सुरेंद्र सिंह, स्वर्गीय चौधरी सुरेंद्र सिंह की सुपुत्री। लेकिन जब गौरव गौतम का नाम आता है तो फिर सीधे बात जाती है एक ऐसा युवक जो सामान्य एक गाँव की पगडंडियों से चलता हुआ और चंडीगढ़ तक जाकर पहुँच गया। जो पलवल के और आसपास के लोग हैं, खासकर जो दक्षिण हरियाणा के लोग, वहाँ तक भी अगर मैं कह दूँ, लेकिन अगर पूरे हरियाणा के और फिर राजनीति में रुचि रखने वाले युवाओं के लिए अगर मैं ये कहूँ तो ये घटना गौरव गौतम का विधायक और मंत्री बनना उनके लिए एक प्रकार से आप कह सकते हैं कि एक उनको दिशा देगा, एक उनको रास्ता दिखाएगा कि वो युवा जो कहीं नेपथ्य में है वो भी कभी भी राजनीति की मुख्य धारा में आ सकते हैं। ये भारतीय जनता पार्टी ने अपने राजनीतिक कौशल से लोगों को बता दिया। अगर मैं गौरव गौतम की बात करूँ तो पलवल विधानसभा क्षेत्र, आजकल तो उनका गाँव हथीन में आता है, यानी कि पलवल जिले का एक छोटा सा गाँव चिरावटा, और चिरावटा गाँव के अंदर बहुत ही साधारण और बहुत ही सामान्य परिवार में, बहुत ही सामान्य परिवार में पंडित हरिप्रकाश गौतम के घर में जन्म लेने वाले गौरव गौतम, बहुत सामान्य रूप से उनकी जो शिक्षा हुई वो गाँव से चल करके ही और शिक्षा ले रहे थे। शिक्षा लेते हुए ही वो पहुँचे थे फरीदाबाद के मानव रचना यूनिवर्सिटी कॉलेज के अंदर। नज़र पड़ गई वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेताओं की। वो मैं बता रहा हूँ आपको किस किस प्रकार राजनीति की मुख्य धारा में आने शुरू हुए। वहाँ से गौरव गौतम का सफ़र शुरू हुआ। भारतीय जनता पार्टी के तत्कालीन राष्ट्रीय महासचिव, राष्ट्रीय महामंत्री डॉक्टर अनिल जैन के साथ। डॉक्टर अनिल जैन के सहायक के रूप में गौरव गौतम का जब दिल्ली के गलियारों में, सियासी गलियारों में जब पदार्पण हुआ तो उसको खासकर जो खांटी नेता थे उन्होंने कुछ यूँ समझा कि कोई युवक गया जिसने कि वहाँ पर एक सहायक की नौकरी करनी है और उसके बाद वो सियासी गलियारों में कहीं दब कर रह जाएगा। लेकिन अगर मैं बात करूँ गौरव गौतम की तो उन्होंने दिखाया कि वो वो प्रतिभा नहीं है जो कहीं दबा दी जाए या जो छुपा दी जाए। 2014 से 19 का दौर भारतीय जनता पार्टी की हरियाणा में सरकार बनी। भारतीय जनता पार्टी का हरियाणा में पहली बार पूर्ण बहुमत के साथ सरकार आई।
2019 का चुनाव आया तो गौरव गौतम दिल्ली की राजनीति से निकल करके, यानी कि जो उनकी सहायक वाली बात थी, वहाँ से निकल करके और राजनीति की मुख्य धारा में आने शुरू हुए। टिकट की मांग में थे, टिकट की दौड़ में थे और 2019 से पहले उन्होंने कई बड़े सफल आयोजन करके पार्टी को संदेश दिया कि उनका भी पलवल विधानसभा क्षेत्र में रसूख है, जनाधार है, अगर पार्टी ने उनको मौका दिया तो कुछ वो भी करके दिखा सकते हैं। 2019 में टिकट की डिमांड थी, टिकट नहीं मिला। टिकट दीपक मंगला को मिला, दीपक मंगला विधायक बने पलवल से और गौरव गौतम को मिली भारतीय जनता युवा मोर्चा में राष्ट्रीय सचिव की ज़िम्मेदारी। मुंबई महाराष्ट्र के प्रभारी के तौर पर उनको, सह प्रभारी के तौर पर उनको पार्टी में काम करने का मौका मिला। और जो मैं आपको बता रहा था कि प्रतिभा छुपती नहीं है, उन्होंने वहाँ रह करके उस कार्य यानी कि उस दायित्व को इस बाखूबी निभाया कि वो भारतीय जनता पार्टी के आला कमान की नज़रों में आने शुरू हो गए। इस दौरान लोकसभा का चुनाव हुआ, उससे पहले चाहे राजस्थान के अंदर चाहे मध्य प्रदेश के अंदर जो तमाम घटनाक्रम चला, उसके अंदर भी गौरव गौतम की मैंने देखा था बड़े पास से कि एक भूमिका रहा करती थी। चुनाव हुआ लोकसभा का 2024 में, और लोकसभा चुनाव के बाद जब विधानसभा चुनाव की तैयारी शुरू हुई तो हरियाणा विधानसभा के लिए जो टिकट के इच्छुक लोग थे उनकी भागदौड़ शुरू हुई। और उस टिकट की भागदौड़ में जब पहली सूची जारी हुई भारतीय जनता पार्टी की तो उसके अंदर पलवल विधानसभा क्षेत्र के लिए गौरव गौतम का नाम सामने आ गया। और उसी समय खासकर जो राजनीतिक घटनाओं पर पैनी नजर रखते हैं उन लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो कहा था कि युवाओं को, और खासकर ऐसे युवाओं को जिनका कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं है, उनको वो राजनीति की मुख्य धारा में ला करके एक शीर्ष तक पहुंचाएंगे। एक संदेश चला गया कि गौरव गौतम को टिकट दिए जाना उसी राजनीति का एक हिस्सा है। जब गौरव गौतम पलवल के कैंडिडेट हुए तो जो खांटी राजनीति करने वाले लोगों के अंदर एक संदेश चल पड़ा कि गौरव गौतम बहुत कमज़ोर कैंडिडेट साबित होंगे और चुनाव में वो वो दिखा नहीं पाएंगे, उनका प्रदर्शन वैसा रहेगा नहीं। लेकिन तमाम उम्मीदें, तमाम संभावनाएं, तमाम भविष्यवाणियां, तमाम गॉसिप सब धरातल में चली गई जब पलवल विधानसभा चुनाव के जो वोटों की जो गिनती हुई, जब चुनाव परिणाम आया 8 अक्टूबर को, तो उस चुनाव परिणाम के अंदर गौरव गौतम न केवल चुनाव जीते बल्कि उन्होंने पलवल के एक धुरंधर नेता, पलवल के मैं उनको कहूँगा खांटी नेता करण सिंह दलाल, जिनके बारे में ये कहा जाता था कि वो पलवल की रग को जानते हैं। 2019 का चुनाव भी करण सिंह दलाल हारे थे, लेकिन वो 2019 का चुनाव था कि भारतीय जनता पार्टी की हरियाणा के अंदर 75 पार वाली लहर थी। इस चुनाव के अंदर बीजेपी भले ही 48 सीट तो लेने में कामयाब हुई, लेकिन ये चुनाव भारतीय जनता पार्टी के अंडर करंट का चुनाव था। अगर आप जमीन के ऊपर देखें तो फिर लोग नहीं कहते थे। अगर जमीन के ऊपर की बात होती थी तो लोग कहा करते थे कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है। लेकिन इस सब के बीच गौरव गौतम ने करण सिंह दलाल को न केवल चुनाव हराया, बल्कि एक रिकॉर्ड बन गया पलवल के अंदर आज तक सबसे अधिक मतों से चुनाव जीतने का। तैतीस हजार छह सौ पाँच वोटों से गौरव गौतम पलवल का विधानसभा चुनाव जीते। और अब उन्हें जब हरियाणा सरकार बनी कल, यानी कि सत्रह तारीख को मतगणना के नौवें दिन, तो फिर उनको हरियाणा सरकार के अंदर स्वतंत्र प्रभार के राज्य मंत्री पद पर ओथ दिलाई गई। मैं आपको जरूर याद दिलाना चाहूँगा कि जब सरकार बन रही थी तो उससे पहले किसी भी सोशल मीडिया वेबसाइट पर आपने गौरव गौतम का नाम नहीं देखा होगा। उनके अंदर तमाम बड़े दिग्गज ब्राह्मण नेताओं के नाम चलते थे। लेकिन अगर आप ध्यान करें तो हमने आपको तब भी बताया था, आप मेरे इस वीडियो में जाकर देख सकते हैं, मैंने बताया था कि ब्राह्मण चेहरों में गौरव गौतम को स्थान मिलेगा और मिल सकता है। हमने तीन नाम बताए थे कि अगर जो ब्राह्मण नेता दो मंत्री बनेंगे, इन तीनों में से कोई नाम आएंगे। हमने कहा था शक्ति रानी शर्मा, डॉक्टर अरविंद शर्मा और गौरव गौतम। तो डॉक्टर अरविंद शर्मा और गौरव गौतम का उसमें नंबर लगा। बात वहीं आ जाती है कि युवा राजनीति को आगे बढ़ाने का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो प्रकल्प संकल्प था, उसकी एक कड़ी बने गौरव गौतम और वो हरियाणा सरकार में वजीर के पद तक पहुंच गए। कल पलवल में उनका अभिनंदन होगा, आज उन्होंने कार्यभार संभाल लिया। पलवल के लोगों में बड़ा जोश और उत्साह था। आपको क्या लगता है ये जोश और उत्साह कब तक कायम रहेगा? क्या जिस उम्मीद के साथ में उनको चुना गया और जिस उम्मीद के साथ भारतीय जनता पार्टी के आला कमान ने युवा राजनीति को आगे बढ़ाने का जो प्रकल्प शुरू किया, उसमें गौरव गौतम कितने कामयाब होंगे? और सबसे बड़ा प्रमुख सवाल मैं आपसे कई बार कहता रहा हूं कि सबसे प्रमुख सवाल ये है कि जिन मुद्दों के साथ खासकर पलवल और पूरे हरियाणा के अंदर बीजेपी चुनाव मैदान में थी, उन मुद्दों पर कितनी तेजी से और कितनी गति से काम होगा? और सबसे प्रमुख सवाल, आपको क्या लगता है दक्षिण हरियाणा, क्योंकि अब वो मंत्री बन गए, और दक्षिण हरियाणा पलवल क्षेत्र की कौन सी समस्याएं हैं जिन पर जल्द काम होना चाहिए? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।